नमस्कार दोस्तों, loudstudy में आपका स्वागत है। और आज हम लोग जनरल अवेयरनेस के कुछ क्वेश्चंस और आंसर्स देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल में आजादी के बाद आज तक कौन सा मंत्रालय है जिसकी जिम्मेदारी कभी किसी महिला ने नहीं संभाली? मतलब कौन सा ऐसा मंत्रालय है जिसमें कोई महिला जो है कभी नहीं बनी? ठीक है, तो पहला ऑप्शन है रेल, दूसरा वित्त, तीसरा विदेश, चौथा रक्षा और पांचवा नन। तो इसका सही जवाब है नन, क्योंकि रेल मंत्री, वित्त मंत्री, विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री, ये सभी मंत्रालय में कभी न कभी महिला का भागीदारी रहा है। ठीक है, अभी फिलहाल में एक एग्जाम में क्वेश्चन आ गया था कि अभी वर्तमान में गृह मंत्रालय कौन से मंत्री संभाल रहे हैं, तो उसका आंसर था अमित शाह। बहुत लोगों ने राजनाथ सिंह लिख के आया था, लेकिन उसका सही जवाब है अमित शाह। राजनाथ सिंह पहले गृह मंत्रालय रहते थे, लेकिन अब वो रक्षा मंत्रालय संभाल रहे हैं और अमित शाह जो है गृह मंत्रालय संभाल रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे लिस्ट लगा दी है, आप देख सकते हैं। पहला राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री हैं, दूसरा अमित शाह गृह मंत्रालय, तीसरा नितिन गडकरी सड़क परिवहन राजमार्ग एवं सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम मंत्रालय, चौथा डीवी सदानंद गौड़ा रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय, पांचवा निर्मला सीतारमण वित्त मंत्रालय, छठा रामविलास पासवान उपभोक्ता मामले खाद्य एवं नागरिक आपूर्ति मंत्रालय, सातवां नरेंद्र सिंह तोमर कृषि एवं कृषक कल्याण ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्रालय, आठवां रविशंकर प्रसाद इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना तकनीकी मंत्रालय, नौवां हरसिमरत कौर बादल खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, थावर चंद गहलोत सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, एस जयशंकर विदेश मंत्रालय, रमेश पोखरियाल निशंक मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय, तेरह अर्जुन मुंडा आदिवासी मामलों का मंत्रालय, चौथा स्मृति ईरानी महिला एवं बाल विकास तथा कपड़ा मंत्रालय, पांचवा हर्षवर्धन स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विज्ञान एवं तकनीक पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय, सोलहवां प्रकाश जावड़ेकर पर्यावरण जलवायु वन सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, पीयूष गोयल रेलवे तथा वाणिज्य उद्योग मंत्रालय, धर्मेंद्र प्रधान पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस इस्पात, मुख्तार अब्बास नकवी अल्पसंख्यक मामलों का मंत्रालय, प्रहलाद जोशी संसदीय कार्य कोयला तथा खदान मंत्रालय, महेंद्र नाथ पांडे कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय, अरविंद सावंत भारी उद्योग एवं सार्वजनिक उपक्रम मंत्रालय, गिरिराज सिंह पशु पशु संवर्धन डेयरी एवं मत्स्य विभाग मंत्रालय, गजेंद्र सिंह शेखावत जल शक्ति मंत्रालय। ये मैंने आपको लिस्ट दिया है, इसमें से कोई भी मंत्रालय आए आपको इसका आंसर मिल जाएगा। दूसरा प्रश्न है, बिहार के महत्वपूर्ण पदों में वह कौन सा पद है जिस पर आजादी के बाद आज तक कोई महिला नहीं बैठी है? और वो है राज्यपाल। मतलब राज्यपाल का जो पद है उस पे बिहार की बात है कि बिहार में जो राज्यपाल का पद है उस पे कभी कोई महिला नहीं बैठी। तीसरा प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत के राज्यों में पहला स्थान राजस्थान का है, तो दूसरे स्थान पे कौन सा राज्य है? मतलब कह रहा है एरिया वाइज सबसे पहला स्थान राजस्थान का है। तो इसमें से एक और क्वेश्चन आ सकता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में राज्यों में पहला स्थान किस राज्य का है, तो आपको उसका आंसर लिखना है राजस्थान। तो चलिए, राजस्थान तो पहला हो गया, दूसरा कौन सा है? तो दूसरा मेरा हो गया मध्य प्रदेश। ठीक है, राजस्थान के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। राजस्थान की राजधानी भी जयपुर, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जो कांग्रेस पार्टी से हैं। ठीक है, राज्यपाल क्या है? कलराज मिश्रा। मुख्य न्यायाधीश इंद्रजीत मोहंती। पांच पड़ोसी राज्य मध्य प्रदेश, गुजरात, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पंजाब। लोकसभा सीट कितनी है? 25, राज्यसभा सीट 10 और विधानसभा 200। ठीक है, आपको ये भी याद रखना है, लोकसभा सीट कितनी है? 25, राज्यसभा 10 और विधानसभा 200। भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान थार रेगिस्तान, यह भी राजस्थान में है। ठीक है, कर्क रेखा भारत के राजस्थान राज्य से होकर गुजरती है। कर्क रेखा भारत के आठ राज्य से होकर निकलती है और ये आठ राज्य हैं गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। अब यहाँ से देख लो तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, कैपिटल जयपुर, गवर्नर कलराज मिश्रा। एक बार रिवाइज कर लेते हैं, चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत और एरिया रैंक क्या है? फर्स्ट। ठीक है, मध्य प्रदेश के बारे में कुछ जानकारी लेते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी कहाँ है? भोपाल। गवर्नर आनंदीबेन पटेल है। चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान बीजेपी से हैं। और लेजिस्लेचर यूनिकैमरल जो है 230 सीट है और पार्लियामेंट्री सब कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है लोकसभा 29 सीट है और राज्यसभा 11 सीट है। ठीक है, चौथा प्रश्न है, भारत ने अपना पहला परमाणु विस्फोट 1974 में पोखरण में किस माह में किया था? तो ऑप्शन है मई, जून, जुलाई और मार्च। तो सही आंसर है मई। आपको पता होगा 1974 में पोखरण का एक परमाणु विस्फोट हुआ था। पोखरण जो है वो राजस्थान में आता है। ठीक है, आपको याद रखना पोखरण कहाँ आता है? राजस्थान। इसके इसके ऊपर एक मूवी भी बनी थी जिसका नाम था परमाणु, शायद आपने देखा होगा। इसमें जॉन अब्राहम हीरो हैं। तो उस मूवी में दर्शाया गया है कि पोखरण में जो भी विस्फोट हुआ था वो कैसे हुआ था, उसमें क्या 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 करना पड़ा था, तब जाके विस्फोट कराया गया था। इसमें अटल बिहारी वाजपेयी थे, उनका सहयोग भी था, ठीक है। तो आपको याद रखना है मई महीने में हुआ था। ये देखिए अटल बिहारी वाजपेयी है यहाँ पे। पांचवा प्रश्न, खालिस्तान की मांग को जोरदार ढंग से उठाने वाले और इंदिरा गांधी को हिंसा के द्वारा चुनौती देने वाले अकाल तख्त के प्रसिद्ध नेता भिंडरावाले की हत्या किस वर्ष हुई थी? ये देखिए संत जरनैल सिंह जी खालसा भिंडर भिंडरा वाले हैं, ठीक है। तो इनकी हत्या हो गई थी उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। किसका लैटिन नेम हाइड्रागायरम है? और वो है मरकरी। मरकरी का आपको पता होगा, मरकरी का नाम है, लैटिन नेम है हाइड्रागायरम। सातवां प्रश्न है, उन्नीस सौ चौंतीस के राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने पहली बार कहाँ भाग लिया था? और वो है लंदन, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ चौंतीस में राष्ट्रमंडल खेल जो हुआ था उसमें भारत ने पहली बार भाग लिया था। ये पहली बार का जो क्वेश्चन होता है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये भी आ सकता है कि आ, राष्ट्रमंडल खेल में भारत ने पहली बार कब भाग लिया था? और आपको उत्तर लिखना उन्नीस सौ चौंतीस। और कहाँ भाग लिया? लंदन में। और कि, कौन सा खेल का बात कर रहे हैं? राष्ट्रमंडल खेल। आठवां प्रश्न है, बगा, बडागा जनजाति किस राज्य की में निवासी करती, निवास करती है? वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु की राजधानी का है? चेन्नई, ठीक है। नौवां प्रश्न, गोवा राज्य का निर्माण कब क्या संविधान संशोधन द्वारा हुआ था? और वो है फिफ्टी सिक्सवां मतलब छप्पनवां संशोधन जो हुआ था उसमें गोवा राज्य का निर्माण हुआ था। बिहार की राजनीतिक व्यवस्था के बारे में कौन सा कथन सही है? तो बिहार से बिहार से राज्यसभा में 16 सदस्य भेजे जाते हैं। बिहार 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 विधानसभा में कुल 243 सदस्य होते हैं। बिहार विधान परिषद में कुल 75 सदस्य होते हैं। सभी कोई नहीं। और इसका आंसर है सभी। मतलब ये तीनों ऑप्शन जो है सही है। मतलब आप ये भी याद कर लो कि बिहार में विधानसभा में कितने सदस्य होते हैं तो 243 सदस्य होते हैं। और बिहार के विधान परिषद में कितने सदस्य होते हैं तो 75 सदस्य होते हैं। और बिहार से राज्यसभा में कितने सदस्य भेजे जाते हैं तो 16। ठीक, ये आपको याद रखना है कि 16 सीट क्या हो गया राज्यसभा के लिए। और बिहार विधानसभा में कितने सदस्य? 243 और विधान परिषद में 75। ठीक है, इतना आपको याद रखना है। तो धन्यवाद दोस्तों, आज का क्विज कार्यक्रम यहीं समाप्त करते हैं। फिर मैं कल कुछ नए प्रश्न के साथ आपके पास संबंध होगा। और तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।